Hello students, welcome to online classes Sunrise Public Secondary School Todi Gudha Gurji. देखिए, आज हम आपको हिंदी में भक्त कवि सूरदास जी के बारे में बताएँगे। आपको ध्यानपूर्वक इसको समझना है। तो देखिए, सबसे पहले भक्त कवि सूरदास जी का इंट्रोडक्शन अर्थात इनका जीवन परिचय। तो देखिए, सूरदास जी भक्ति काल की कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि माने जाते हैं। इनका जन्म विक्रम संवत 1540 को दिल्ली के निकट सीही नामक ग्राम में हुआ था। सूरदास जी अपने गुरु वल्लभाचार्य द्वारा वल्लभ संप्रदाय में दीक्षित हुए। साथ ही अपने गुरु की आज्ञा अनुसार इन्होंने ईश्वर की कथा को भाषा के रूप में वर्णन करने का कार्य प्रारंभ कर दिया। सूरदास जी की तीन प्रमुख रचनाएँ मानी जाती हैं। तो देखिए, वो तीन प्रमुख रचनाएँ कौन कौन सी हैं? पहली सूरसागर, दूसरी साहित्य लहरी, तीसरी सूरसारावली। सूरसागर इनका अत्यंत श्रेष्ठ काव्य माना जाता है। सूरदास जी ने अपने पदों में ब्रज भाषा का प्रयोग किया है। सूरदास जी की भक्ति सख्य भाव की मानी जाती है। इन्होंने अपने ग्रंथों में श्री कृष्ण को आराध्य मानकर उनकी बाल लीला, रूप माधुरी, संयोग वियोग तथा श्रृंगार से संबंधित हजारों गेय पदों की रचना की है। अंत में सूरदास जी का निधन विक्रम संवत 1620 में पारसोली नामक स्थान पर हुआ माना जाता है। तो देखिए, इसके जीवन परिचय के बाद में आता है पाठ परिचय, सूरदास जी द्वारा रचित पदों का परिचय। तो देखिए, सूरदास द्वारा रचित पदों में पहला पद लीला विलास से संबंधित तथा अन्य तीन पद भ्रमर गीत से संकलित हैं।
पहले पद में कृष्ण व राधा के मिलन का वर्णन किया गया है। अन्य पदों में उद्धव व गोपिकाओं के संवाद हैं। वे कृष्ण को अपने मन और हृदय को हरने वाला चोर मानती हैं। तीसरे पद में गोपियाँ मथुरा से भेजे गए संदेशों पर आक्षेप करती हैं। अंतिम पद में गोपियाँ अपनी विवशता, वेदना व्यक्त कर कहती हैं कि हमारा मन तो प्रियतम श्री कृष्ण के पास चला गया है, इसलिए उद्धव के निर्गुण संदेश को कैसे अपनाया जा सकता है। गोपिकाओं के उपालंभ विदग्धता और करुणा से भरे हैं। गोपियों के व्यंग्य बाणों से उद्धव का हृदय छलनी हो जाता है और वे स्वयं कृष्णमय हो जाते हैं। तो देखिए, इसके बाद में आता है surdaas द्वारा रचित पदों की सप्रसंग व्याख्याएँ। किसी भी कवि की व्याख्याएँ करते समय सबसे पहले उसके पदों को ध्यानपूर्वक पढ़ना होता है। तो देखिए, व्याख्या में तीन पॉइंट मुख्य होते हैं। पहला होता है प्रसंग, पहला होता है प्रसंग और दूसरा पॉइंट होता है व्याख्या और तीसरे नंबर पर आता है विशेष। तो देखिए, अपन पहले नंबर का पॉइंट पहले लेते हैं, पदों इसका प्रसंग। तो देखिए, प्रस्तुत पद्यांश भक्त कवि surdaas द्वारा रचित पदों से लिया गया है। इसमें राधा और कृष्ण की प्रथम भेंट अर्थात मुलाकात का वर्णन किया गया है। प्रसंग के बाद में दूसरा पॉइंट आता है व्याख्या का। दूसरा पॉइंट आता है व्याख्या का कि इसकी व्याख्या किस रूप में की जाए। पहले इसके पदों को ध्यानपूर्वक पढ़ते जाना है और उनको एक्सप्लेन अर्थात इनको विस्तारित रूप में इनका उल्लेख करना होगा। तो देखिए, भक्त कवि surdaas जी कहते हैं कि बूझत श्याम कौन तू गोरी, कि पहली बार ब्रज में आई हुई राधा को देखकर श्री कृष्ण पूछते हैं कि हे गोरी, तुम कौन हो। यहाँ गोरी संबोधन राधा के लिए आया। यहाँ गोरी शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? राधा के लिए हुआ है। आगे श्री कृष्ण कहते हैं कि, कि कहाँ रहती हो, किसकी बेटी हो, कभी आपको ब्रज की गलियों में नहीं देखा। कि श्री कृष्ण और राधा की प्रथम भेंट होती है तो श्री कृष्ण राधा से पूछते हैं कि हे गोरी, तुम कौन हो, कहाँ रहती हो, किसकी बेटी हो, आपको कभी ब्रज की गलियों में नहीं देखा। यहाँ खोरी शब्द का अर्थ क्या है? गली। तब राधा उत्तर में क्या कहती है कि काहे को हम ब्रज तन आवती, कि हम ब्रज की ओर क्यों आए, खेलते रहती अपनी पोरी। पोरी का अर्थ है दहलीज। पोरी का अर्थ क्या है? दहलीज। कि हम ब्रज की ओर क्यों आए, हम तो अपनी ही दहलीज पर खेला करती हैं। लेकिन हाँ, सुनत रहती श्रवणैनी, कि हम प्रतिदिन सुनती रहती हैं। नंद धोटा, धोटा का अर्थ होता है बेटा, कि हम सुनती रहती हैं कि नंद का बेटा दही और मक्खन की चोरी करता फिरता रहता है। तब श्री कृष्ण कहते हैं, हमने तुम्हारा क्या चुरा लिया है, खेलन चलो संग मिली जोरी, कि हमने आपका क्या चुरा लिया है, आप हमारे साथ खेलने चलो और हमारी जोड़ीदार बनकर खेलो। जोड़ी का अर्थ है जोड़ीदार, कि आप हमारे साथ हमारी जोड़ीदार बनकर खेलो। रसिकों में शिरोमणि श्री कृष्ण ने बात नहीं बुराई राधिका बोरी, कि रसिकों में प्रिय शिरोमणि श्री कृष्ण ने भोली राधा को बातों में ही उलझा लिया, अर्थात उसे खेलने के लिए तैयार कर लिया। तो देखिए, इस पद्यांश के दो पॉइंट आपने पढ़े हैं, प्रसंग हो गया, व्याख्या हो गई। अब तीसरा पॉइंट आता है विशेष।
विशेष में क्या होता है, एक तो आपको ध्यान में रखना है कि हिंदी भाषा है वो सरल और सरस है, कि पढ़ने में आनंददायक है। तो पहला पॉइंट तो क्या हुआ कि भाषा सरल और सरस है। और दूसरा पॉइंट आपको surdaas जी के जीवन परिचय में बताया गया था कि ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया, कि surdaas जी ने अपने पदों में सबसे अधिक ब्रज भाषा का प्रयोग किया था, ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया। अब तीसरा मेन पॉइंट है जो कि आपको इस व्याख्या में से ढूंढना है कि इसमें किस बात पर बल दिया गया। तो क्या हुआ तीसरा पॉइंट कि इसमें राधा और श्री कृष्ण के मिलन का वर्णन किया गया। राधा और श्री कृष्ण के मिलन का वर्णन किया गया। और चौथा पॉइंट है अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है।